हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो आर चैनल, इन टोड़ेज वीडियो आई वांट टो टेल यू, हाउ टू सॉल्व नेटवर्क प्रोब्लेम, इस डिबाइस में नेटवर्क डिएट प्रोब्लम को कैसे ठीक करें, अगर आपके सैमसंग फोन में नेटवर्क सिगनल काम आ रह है, या नेटवर्क एकदम नहीं आ रहा है, तो इस वीडियो को पूरा देखिए, और इस टेप को फॉलो कीजिए, तो सबसे पहले हम कुछ बेसिक चीज़ों से शुरुआत करेंगे, नमबर वान, फ्लाइड मोड, हमारे डिबाइस में फ्लाइड मोड अन आफ करने से एरोप्रेंड मोड को ओफ कर दीजिए, इससे अपके फोन का नेटवर्क सिस्टेम रिप्रेस हो जाएगा, और नेटवर्क सिगनल वापस से लाएगा, नमबर टू, रिस्टार्ट, अगर फ्लाइर मोड अन आफ करने से आपका प्रॉब्लम सॉल्ब नहीं हुआ है, तो अपना फोन को रिस्टार्ट या सुईच आप कर सकते हैं, नमबर टू, सिम श्लोट चेंज, अगर रिस्टार्ट करने से भी आपका प्रॉब्लम सॉल्ब नहीं हुआ है, तो अपने फोन से सिम कार निकल कर फिर से इंसेट करके देखिए, पीछे बैक कावर ओपेन करके सिम सिमश्ड को धिरे से निकली है, उसके बाद एक रॉबर लेके सिम कर पीछे जो मेटल हिसस है उसे धीरे धीरे साब कीजी, क्योंकि क्यों के बाद उसके पर राष्ट जबने के खृलम ठीक हो गया है कभी कभी सीम कर्ट भी खढ़ाव हो सकते हैं उसीम कर्ट को तुर्ट में भी लगए करसकते हैं अगर उसमें नेट़र्वक नहीं आ रहा है तो आपका सीम कर्ण रिब्लेस करनेका टाइम आ चुक है अब नियरेस्ट को ही मोबाइल सॉब में जाके अब अपना सीम डिप्लेस कर सकते हैं नमबर फोर नेटवर्ग रिसेट दोस्तो अगर सब कुछ ट्राय करने के बाद भी नेटवर्ग इसू ठीक नहीं हो रहा है तो आप एक बार अपना डिवाइस में पूरा नेटवर्ग सिस्टेम को रिसेट कर सकते हैं नेटवर्ग रिसेट करने के लिए सेटिंग्स में जाएए सेटिंग्स ओपेन करने के बाद स्कॉल कर तुए नीचे की और जाना है नेक्स्ट जनरल मैनेजमेंड फिर नीचे-नीच आएए इसके बाद रिसेट दोस्तों यहां से और फोन सेटिंग्स नेटवर्ग सेटिंग्स और डिवाइस पॉलमेट कर सकते हैं नेटवर्क रिसेट करने के लिए यहां रिसेट मोबल नेटवर्क पर क्लिक करें। इसके बाद रिसेट सेटिंग्स। फिर आपसे कॉंफ्रमेशन पीन मांगेगा। जो पीन या पासवर अपने लॉक स्कीन पर सेट करके राखे हैं। उसे यहां डर्च करना होगा। इसके बाद कॉंटिन्यू करें। आप रिसेट पर क्लिक करते ही पूरा नेटवर्क सिस्टेम रिसेट हो जाएगा। दोस्तो अगर आपकी फोन की मादरबोर्ड में नेटवर्क ऐसी खरब नहीं हुआ है। तो इन चारो तरीके से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाना चाहिए था। अगर डिवाइस में कोई टिकनिकल प्रॉब्लम हुआ है।